नमस्कार, capital TV uttar pradesh का खास शो किस्सा यूपी का देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। उत्तर प्रदेश सरकार ने गैर मान्यता प्राप्त मदरसों के सर्वे की समय सीमा पांच दिन और बढ़ा दी है। मतलब अब सर्वे का काम 15 अक्टूबर के बजाय 20 अक्टूबर तक होगा। साथ ही जिलाधिकारी भी अपने सर्वे रिपोर्ट 25 अक्टूबर को देने के बजाय 15 नवंबर तक शासन को भेज सकेंगे। पर क्या आपने सोचा कि तय सीमा को क्यों आगे बढ़ाया गया है? योगी सरकार ने इतना बड़ा फैसला क्यों लिया है? इसका जवाब है जारी सर्वे में हो रहे बड़े-बड़े खुलासों की। आज किस्सा यूपी का में इसी अहम फैसले पर चर्चा करेंगे। बातचीत के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं कैपिटल टीवी के सीनियर एडिटर राजीव जी। राजीव जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सर्वे की समय सीमा को बढ़ाने के पीछे की क्या कुछ खास वजह है?
देखिए, सर्वे का जब अनाउंस किया गया था कि मदरसों का सर्वे कराया जाएगा, तो उस समय सरकार दो तरह के मदरसों की बात कर रही थी। एक वो मदरसे जिसे सरकारी अनुदान प्राप्त है, यानी कि सरकारी मान्यता प्राप्त मदरसे। दूसरे वो मदरसे थे जिसको सरकारी अनुदान नहीं मिलता है, लेकिन जिसका रजिस्ट्रेशन है। और सर्वे में ये पता करना था कि यहाँ पर किस तरीके से शिक्षा दी जा रही है, वहाँ फैसिलिटी है कि नहीं है, और जो सरकार चाहती है कि मदरसों का जो रेगुलेशन हो, एक मानदंड के आधार पर स्टैंडर्ड मानक तय किया जाए, उस आधार पर चल रहा है या नहीं।
जी।
लेकिन दो तरह के मदरसों के बदले एक तीसरे तरह के मदरसे भी सामने आने लगे। इसकी बात पहले नहीं पता थी। सरकार को लगा कि 16,000 के करीब मदरसे हैं, जिसमें से साढ़े पाँच सौ से ज़्यादा जो हैं उसको सरकार अनुदान देती है। तो उसके अलावा जो बचे साढ़े पंद्रह हज़ार से ज़्यादा मदरसे, उन सब का सर्वे कराया जाएगा। इसी के आधार पर टीम बनाई गई थी कि इतनी टीम एक डिस्ट्रिक्ट में बनाई जाएगी जो इन इन मदरसों के तरफ जाके वहाँ पर सर्वे करेंगे, जिसमें 11 पॉइंट जो लिखा हुआ है उस पर जानकारी इकट्ठा की जाएगी कि सोर्सेस क्या है, इसके इकोनॉमी रिसोर्सेस क्या है, इसमें किस तरह की शिक्षा दी जा रही है, यहाँ पर कंप्यूटर साइंस आदि की शिक्षा दी जा रही है या नहीं, या फिर इन मदरसों का जो ज़मीन है वो लीगल है कि नहीं। ये सारे जो मानदंड तय किए गए थे, जो पॉइंट बनाए गए थे, उन मदरसों के लिए ही थे जो madrasa रजिस्टर्ड तो है लेकिन उसे सरकार पैसा नहीं देती है, अनुदान नहीं देती है।
जी।
और दूसरे वो मदरसे जो सरकारी पैसे से चल रहे हैं, जिसको अनुदान दिया जा रहा है, वो सरकार के अनुसार जो करिकुलम तय किया गया है, जो पाठ्यक्रम बनाया गया है, उसके अनुसार चल रही है कि नहीं। लेकिन जब सर्वे की टीम फील्ड में जाना शुरू किया तो उसके बाद अचानक से कुछ ऐसे मदरसे उभर के आने लगे जो कुछ कमरों में चल रहे थे, जो अवैध जमीन पर चल रहा था, जो मदरसे का रजिस्ट्रेशन तक नहीं था, जिसके बारे में सरकार को भी जानकारी नहीं थी।
जी।
लेकिन सर्वे की टीम जब इस मामले में सर्वे करने जा रही थी तो बीच-बीच में कुछ जगहों पर पता चला कि यहाँ पर भी एक madrasa चल रहा है। तो अब उन मदरसों के जो इलीगल तरीके से, पूरी तरह से गैर कानूनी तरीके से चलाया जा रहा है, वो भी सामने आने लगे और अवैध मदरसों का भी सर्वे किया जाने लगा, क्योंकि सबसे पहले तो कार्रवाई उसी के खिलाफ करनी है जो मदरसे पूरी तरह से अवैध हैं, जिसका सरकार के रिकॉर्ड में कोई जगह नहीं है, रिकॉर्ड ही नहीं है सरकार के पास कि ऐसे मदरसे भी हैं, उनका रजिस्ट्रेशन ही नहीं है। तो इन मदरसों के सामने आने के बाद सर्वे की टीम को लगने लगा कि अभी और वक्त की ज़रूरत है, क्योंकि पहले ही जो मदरसों में खामियां थी उसका रिपोर्ट भी तैयार करवाया जाना है और नए जो मदरसे उभर के सामने आ रहे हैं उसके बारे में भी जानकारी सरकार को देनी है। और अलग-अलग ज़िलों की टीम जब अपनी रिपोर्ट देने लगी तो उसमें लगा, पता लगने लगा कि अलग-अलग डिस्ट्रिक्ट में कुछ जगह पर कंप्लीट हो चुका है काम और कुछ जगह पर अभी ज़रूरत और समय की है। तो इसलिए समय सीमा बढ़ाया गया और ये संभावना अभी है कि ये समय सीमा जो बढ़ाया जा रहा है वो कुछ समय और बढ़ाया जा सकता है।
जी। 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 तो आपने जैसे कि समझाया कि जो समय सीमा अभी बढ़ाया गया उसे आगे और बढ़ाया जा सकता है, तो उसके पीछे की वजह क्या हो सकती है?
बिल्कुल, ये वजह वही है कि इतने दिनों में जो सर्वे की टीम को ऐसे ऐसे प्रमाण मिले, सबूत मिले हैं, जिससे लग रहा है कि इस पर और काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि सरकारी टीम जो है, जो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर बनाई गई टीम, उसके पास ग्यारह क्वेश्चन दिए गए थे, बारहवां कॉलम इनको अपने नाम पता के लिए दिया गया था। इन लोगों ने उसी तरीके से सर्वे करना शुरू किया, लेकिन जब सर्वे करना शुरू किया गया तो अलग-अलग जिलों से जो रिपोर्ट आई वो चौंकाने वाले थे। अलीगढ़ से ही सौ से ज़्यादा मदरसे जो हैं वो अवैध पाए गए, मतलब जिसका लिस्ट में नाम ही नहीं था। कुछ ऐसे मदरसे भी हैं जहां पर फंड आ रहे हैं लेकिन वहां पर पढ़ाई नहीं हो रही है। पाँच सौ बच्चों का रजिस्ट्रेशन का नाम दर्ज किया गया है, वहां पर सौ डेढ़ सौ बच्चे हैं और जो पैसे का उपयोग किया जा रहा है, करोड़ों के फंडिंग हो रही है और उस करोड़ों की फंडिंग बाहर से हो रही है, उस फंडिंग का कोई हिसाब किताब ही नहीं है। तो अब जो पूरा इन्वेस्टिगेशन चलाया जाएगा और जो सर्वे की टीम को नए-नए आंकड़े मिल रहे हैं, खुलासे हो रहे हैं, उसमें लग रहा है कि कुछ और समय की ज़रूरत पड़ेगी और इसीलिए ये लोग सरकार से अपील कर रहे हैं कि भाई इतने कम समय में जो हम लोग निर्धारित किए थे और जिसके लिए बवाल मचा था, जो हंगामा खड़ा हो रहा था उसके पीछे की वजह यही थी, सरकार की रिपोर्ट और सामान्य सर्वे से इन लोगों को चिढ़ नहीं था। ये लोग सवाल इसलिए उठा रहे थे क्योंकि इन्हें पता था कि जैसे ही सर्वे की टीम जाएगी और ये मदरसों की जांच शुरू होगा, उसके बाद कुछ ऐसे मामले सामने आएंगे जो अब तक छुपा हुआ था शिक्षा की आड़ में, और वो शिक्षा की आड़ में कुछ ऐसे रैकेट काम कर रहे हैं जिसमें सिर्फ कन्वर्जन रैकेट नहीं है, बल्कि वो भी लोग हैं जो मदरसों का इस्तेमाल आसपास के क्षेत्रों में जो हिंदू आबादी है और मुस्लिम आबादी है, इन दोनों के बीच अभी जो कई मामले ऐसे आ रहे हैं कि इनको एक प्रमोट किया जा रहा है मदरसों के माध्यम से मस्जिद बनाने के लिए, कि जहां-जहां तीन चार घर है आपके पास और उस गांव में हिंदू की आबादी ज़्यादा है, फिर भी किसी भी घर को, किसी भी जगह को एक मस्जिद नुमा बना दो और उसके बाद वहाँ पर इंक्रोचमेंट शुरू करना है। मस्जिद बनाने के लिए आपको पैसा इकट्ठा करने की ज़रूरत नहीं है। ये एक नया तरीका जो है वो बाहर से पैसे आते हैं और वो पैसे madrasa में शिक्षा के नाम पर आते हैं, क्योंकि शिक्षा के नाम पर पैसा दिया जा सकता है। मस्जिद बनाने के लिए एक लंबी प्रक्रिया से सरकारी जो रोड़े होते हैं, सरकारी जो पैसे अगर किसी रिलीजियस पर्पस से दे रहे हैं तो उसके लिए कई कानून हैं, प्रावधान है, उसके तहत दे सकते हैं, लेकिन शिक्षा के विकास के लिए वो आसानी से दिया जा सकता है और उसके थ्रू मस्जिद बनाए जा रहे थे। और ये कई कंप्लेन भी मिले हैं कि जहां पर पहले तीन चार मुस्लिम के घर थे और वहां पर एक मुस्लिम के घर में मस्जिद बना दिया गया और वहां के लोगों को परेशानी इस बात से भी नहीं थी कि चार घर के लोग वहां पर जाकर नमाज पढ़ते हैं। परेशानी तब शुरू हुई जब आसपास के गांव के लोग भी उस चार घर के मुस्लिम आबादी वाले गांव में नमाज पढ़ने के लिए आने लगे और ये तनाव हुआ है। मुजफ्फरनगर में कुछ जगहों पर देखा गया है, पूर्वांचल के कई जगहों पर ऐसे मामले सामने आए हैं जो मीडिया में बहुत ज़्यादा चर्चा में नहीं होता है, लेकिन ऐसे एप्लीकेशन आए, ऐसी जानकारी मिली है कि उन जगहों पर बाहर के गांव के लोग आ रहे हैं और वहां पर नमाज पढ़ने के लिए इकट्ठा हो रहे हैं। ये लोग प्लानिंग करते हैं और उस प्लानिंग के कारण उस मुस्लिम दो तीन जो मुस्लिम का घर है उसके आसपास के हिंदुओं को दिक्कत होने लगी, माहौल खराब होने लगा, तनाव बढ़ने लगा। उस तनाव के कारण फिर वहां पर एक दो बार झड़प भी हुई है और जब कुछ हिंदुओं ने उस जगह को फिर से बहाल करने के लिए मस्जिद बंद करवाने की बात कही तो उन लोगों पर आरोप लगाया जाने लगा कि ये मस्जिद के खिलाफ मुहिम चला रहे हैं, हमारी मस्जिद को रहने नहीं दे रहे हैं।
हम्म, लेकिन जो सर्वे अभी चल रहा है उससे तो काफ़ी चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं।
तो
हालांकि अभी तो डेट एक्सटेंड किया गया है, पर कुछ जिले ऐसे हैं जहां सर्वे का काम पूरा हो चुका है और जो सर्वे रिपोर्ट की तरफ से सूत्रों के हवाले से जो खबर आ रही है कि कई गैर मान्यता प्राप्त मदरसे हैं, कहीं पानी की व्यवस्था नहीं, कहीं बिजली नहीं, कहीं फंड को लेकर भी कई खुलासे हो रहे हैं, तो ऐसे में तो सर्वे रिपोर्ट काफ़ी ज़्यादा चौंकाने वाला आएगा।
बिल्कुल सर्वे रिपोर्ट ही नहीं आएगा। सर्वे रिपोर्ट में जो चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं उसके बाद इसके ऊपर एक्शन भी होना है, क्योंकि एक्शन के लिए ये सारे सबूत सामने आ रहे हैं।
हम्म। जी बिल्कुल। और एक्शन के लिए सर्वे कराया जा रहा है।
बिल्कुल, और एक्शन के लिए जो सर्वे कराया जा रहा है, पहले वो फंड के लेकर समस्याएं हुई थी, उसके बाद कुछ खुलासे हुए, फिर इलीगल मदरसों के खुलासे हुए।
जी।
अब एक नया जो ट्रेंड चल रहा है जिसमें कुछ घटनाएं ऐसे सामने आई है, उसमें ये देखा जा रहा है कि पूरी तरह से madrasa जो है मस्जिद बनाने के काम में भी लगा हुआ है, उसके लिए भी फंड अवेलेबल करा रहा है।
जी।
और ऐसी स्थिति में अब तो ये करना ही पड़ेगा कि कहीं न कहीं इस पूरी रिपोर्ट के आने के बाद हजारों मदरसों पर ताला लगाया जाएगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो लगातार यूपी में गैर मान्यता प्राप्त मदरसों में सर्वे कराए जा रहे हैं। सर्वे में बड़े बड़े खुलासे हो रहे हैं। कहीं मदरसों में ताला लगा मिल रहा है तो कहीं सही व्यवस्था नहीं, तो कहीं ना बिजली ना पानी ना खाने की व्यवस्था, साथ ही मदरसों के फंड को लेकर भी चौंकाने वाले खुलासे हो रहे हैं। इन चीजों को खंगालने में काफी ज्यादा वक्त लग रहा है और यही वजह है कि सर्वे की समय सीमा बढ़ा दी गई है। ऐसे में जाहिर है जो सर्वे रिपोर्ट होगी वो काफी चौंकाने वाली होगी, जिसके बाद योगी का बुलडोजर चलना तय माना जा रहा है। आज के हमारे शो किस्सा यूपी का में फिलहाल इतना ही। कल एक बार फिर से एक अहम किस्से के साथ हाजिर होंगे। देखते रहिए capital tv uttar pradesh. नमस्कार।